विएट सेकेंड देत की पेपर, पेड़ा कोजिय उपी स्ट्री यहास का सिक्षिन शास्टर विशेय के अंतरगत आज हम अब तक हम लोग यहास पाटेकरम संगटन के चार उपागमों के बारे में अध्यान कर चुके थे सगेंडरी उपागम, प्रकरण उपागम, कालकम उपागम और जीवन गाथा विधी हम इन चार विदियो के बारे में अध्यान कर चुके थे आज हम कुछ 3 वीधियां और हैं जिनके बारे में अध्यान करेंगे जिनके सबसे पहली है प्रतिगामी या प्रतिवर्टन वीधिया प्रतिगामी या प्रतिवर्टन वीधिया जिसे प्रॉफेसर घाटे न dust प्रॉफेसर गाटे ने पैंडूलम वीधी भी कहा है। इसको पैंडूलम वीधी भी कुका है। क्योंकि यहां पर यह पर इस पर सुथ से उन्होंने कहीं कि किसी भी वस्तु के वर्तमान की इस्तीती किसी भी वस्तु के वर्तमान की इस्तीती और उसकी व्याख्या करने के लिए हमें उसके निकट भूत में जाना होगा। अर्थात की वर्तमान में जो चीज हमारे सामने हैं उसकी उत्पती कहां से हुई, उसके कारण कहा हैं, उसका उत्दम कहा हैं वहां से संगल्धित करते हुए हमें उसके मुक्लूर कारणों को प्रदर्शित करते हुए यान객 जिसम्नी etге प्रतिकार्मी यानि कि परावर्तन जिसमें पेंडूलम की तरह वर्तमान के आधार पर जो वर्तमान को समझने के लिए निकटम भूद से उसे समझ दित जानकारों को जोटाना उठाना और वर्तमान को समझने में स्योक्रदान करने की पात कहीं दे आधार की जो कहना चाहिए कि ग्याद से अ एकत्रित करना ही पेंडूलंग भी धी है, लेकिन इतिहास वर्तमान नहीं है, ये भी स्पस्ट है, क्योंकि वर्तमान के आधार पर या इतिहास की किसी भी गटना सा, वर्तमान से कोई संबन नहीं होता है, हम वर्तमान की परिस्तितियों को समझने के लिए उधारन हम बेशक मांसे ले सकते हैं लेकिन वर्तमान की घटिक घटनाओं का भूतकाल से प्रभावित होकर अगर घटिक हो ऐसा नहीं है अर्थात इतिहास में इस तरह की संभावनाएं नहीं पाई जाती है अर्थात वर्तमान का आधार अतीत को समझा जाए ऐसी संभावनाएं कम रहती हैं इसलिए इतिहास की जो सत्य घटनाएं हैं वो वर्तमान के आधार पर नहीं समझी जा सकते हैं उधारन ये रूप पर भले ही देखा जाए, लेकिन इतिहास की घटनाओं को समझने के लिए वर्तमान उप्रियों की तुलना पढ़ने में थोई सी समस्याएं या दिक्क्राइब दूसरा जो है यहाँ पर है सांस्क्रतिक यूग उपागम यानि कि ये वहा सांस्क्रतिक यूग उपागम जिसके अंतरकर संस्क्रति का विकास और बालक के विकास करम को समान या संदुल्य वाना जाता है कैसे कि जैसे बालक की प्राणम में काल्म बालक की मानसिक्शमताएं कम होती है सरल चीजों को समध पाता है गूर या कठी बातों को या तत्यों को अभी समझने कि उसकी शामान सी चमताय नहीं होती है तो वही चीजे कि संस्ट्रतियों का विकास भी धीरे धीरे होता है इसी लिए इस उपागम के अनुकर ये माना जाता है कि इस उपागम के जो प्रतिपादक थे बहुत है स्टन स्टन ले इसके प्रतिपादक थे और इनका मानना ये था कि बालग को प्रारंभिक अवस्ता में संस्क्रति की प्रारंभिक विकास के करम को ही समझाना चाहिए जिससे की बालक उस चीज़ को, क्योंकि बहुत जो उसकी प्रारम्विक आवस्था में, संस्कृति की शैशवा आवस्था होती है, जिसको बालक के लिए समझना सरल होता है, वहाँ पर बहुत गूर तथ्थे उस समय सामने नहीं होते हैं, जैसे जैसे उसकी आयू बढ़ती है वैसे वैसे संस्कृति के विकास की क्रम को बालक के साथ में साज़ा करना चाहिए, जिससे की बालक की मानसिक योगताओं का विकास होता रहता है, जिससे संस्कृति के विकास के क्रम को बालक सरलता से और सुगमता से समझ सकता है, इसलिए पाठ्टे क्रम का जब संगठन कि या जाना चाहिए और फिर बार में अंतिम और ती सिर्फ अर्चो मरिया पर एक तरह से सात्वा हमारा पॉन्टे चार अंबले कर चुके हैं उसके अंपूर यह पाच शे और यह सर्थ हमारा उपागम है जो कि पाठेगम संगठन का तो वह अंतिम है विकास की दिशा का का उपागम इसका समर्थन जैफरी ने इसका समर्थन किया था ठीकिन है जैफरी इसके बारे में कहते थे कि विकास की दिशा का जो है उपागम इसके अंतरगत सभ्यताओं के विकास की उनका अध्ययन किया जाना चाहिए किसी एक सभ्यता के विकास को उधारन के रूप में सबी सभ्यताओं के विकास के उधारण के रूप में पढ़ाया जाना उचित नहीं है क्योंकि संभाव है कि कोई एक सभ्यता स्वतनतर रूप से उसका विकास हुआ हो किसी अन्य सभ्यता का प्रभाव उसके ना पढ़ा हो तो ऐसे में उस सब्वेतार की विकास की कुछ विशिश बाते हैं जो हो सकता है हम बालक से या हम उसे समझाने से या सबसे साजा करने से रह जाएं इसलिए अनिवारे हैं कि संस्कृतियों के विकास की क्रम को उलिकास यात्रा को पाधपुर के सामने फ्रस्तुल करते वे समझाया जाना चाहिए। इसी आधार पर पाठेक्रम का संवठान किया जाये। तो पाठेक्रम प्रभावी, रोचा और उपयोगी बन सकता है। आशा करती हूं कि यह सारी बात आपको अच्छे से समझ में आई लोगी क्योंकि यह हमारे सिर्फ कुछ तीन पॉइंट की बच्चे थे जिनको हमने आज लेगा। इनमें इनी के आधार पर जब पाठेक्रम का संवठान या पाठेक्रम का निर्मान किया जाता है। तो पाठेक्रम को उप्योगी और प्रभावी बनाया जा सकता है। क्योंकि हम इसके पहले एक तरह से साथ हम उपागमों की चर्चा कर चुके हैं। पहला हम संकेंद्रिय उपागम। दूसरा कालक्रम। उपागम। तीसरा प्रकरम। चौथा जीवन गाथा। पाठवा जो आज अपने देखा था। प्रतिगामिक। प्रतिगामिया, परावर्तन, उपागम, चट्टा, सांस्क्रतिक, युग, उपागम। और सात्वा हमारा जो अंतिम था वा विकास की दिशा उपागम। दिशा उपागम। जिसके आधार पर पाठवक्रम का नर्धारन या पाठवक्रम का संगठन सुव्यवस्ते धंजे किया जा सकता है। आशा करते हूं कि मेरी बात आपको समझ में आई हो कि इसे क्या धार पर आपको एक प्रश्न करना है। इतिहाज पाठवक्रम संगठन में प्रतिगामी उपागम। सांस्त्रतिक योग उपागम वर विकास की देशा उपागम के योगाम को समझाए। आपको समाप करने से पहले कोविड-19 की महमारी के दर में अपने आपको सुरक्षित रखें। बहुत अधिक आवश्यक्ता हो तो भी गर्शे निकने गर्शे बहार निकल रहे हैं। पुतीन बातों का ध्यान रखें। मुप्रमास लगाएं। सोशिल डिस्टेंजिंगा पालन करें। अपने आपको सैनिटाइस करते रहें। स्वास्त रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवार।